हेलो गाइस, आज हम एक princess cut blouse की cutting करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। आज हम मार्जिन के साथ cutting करके आपको दिखाते हैं कि मार्जिन के साथ ब्लाउज़ अगर cutting करना है तो किस तरह किया जाता है। जबकि मैं नहीं करता हूँ, वो सही तरीका नहीं है, फिर भी मैं करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि किसी ने मुझे बोला है कमेंट में कि आप मुझे प्लीज़ मार्जिन के साथ बताइए, तो मैं वो भी करके आप लोग को दिखा देता हूँ कि कैसे किया जाता है। तो ये पूरा वीडियो देखिए और मैं देखिए किस तरह करता हूँ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पेपर ले लेंगे और सीधा मार्किंग करेंगे। तो हमको सीधा एक मार्किंग करना है, जैसे हम करते हैं वैसे ही करेंगे, लेकिन मार्जिन के साथ कैसे cutting करेंगे मैं एक अलग तरीका आप लोग को बता रहा हूँ। जबकि मैं इसमें ऐड नहीं करूँगा, कोई भी मेजरमेंट को मैं ऐड नहीं करूँगा। जो मेजरमेंट है जिस तरह हम बगैर मार्जिन का cutting करते हैं उसी तरह करेंगे, लेकिन तरीका चेंज करके करेंगे कि किस तरह करना है। तो देखिए हमारा जो ब्लाउज़ का लेंथ है मैंने उतना ही लिया है फोर्टीन इंच का, और डार्ट पॉइंट जितना है उतना ही लिया है, यानी कि नाइन इंच पे। तो इस तरीके से ही हम करेंगे, जो हम करते हैं वही करना है, कुछ माइनस प्लस करके नहीं करेंगे। लेकिन आपको एक अलग तरीका बताएंगे कि अलग तरीके से भी मार्जिन वाला जो भी आप blouse cutting करना चाहो तो कर सकते हो। जो मैं फार्मूला बताता हूँ उसी पे आप कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने दोनों निशान को लगाया। अब यहाँ पे जो भी शोल्डर हमारा है उतने पे मैं निशान लगाऊंगा उसका हाफ करके। तो आप देखिए शोल्डर फिफ्टीन हाफ है, तो इस तरह मैंने पौने आठ पे निशान लगाया है और एक इंच मैंने वहाँ से डाउन कर दिया, यानी माइनस कर दिया नीचे की तरफ, वहाँ से मैं स्लोप दूंगा। यहाँ पे पौने तीन के करीब मैंने लगाया है, यानी नेक की ब्रॉडिंग। अब वहाँ से मैं इस तरह स्लोप देता हूँ, यानी सारे ब्लाउज़ों में मैं इसी तरह का cutting करता हूँ जब बिना मार्जिन का cutting करता हूँ, और इसी तरह से मैं मार्जिन वाला भी कर रहा हूँ जिस तरह से मैं वो करता हूँ। तो देखिए इसमें फ़र्क क्या है, कहाँ पे है, और मैं ये blouse cutting करके आपको दिखाऊंगा। तो कहीं पे आपको एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं रखना है। अगर मार्जिन वाला cutting कर रहे हैं हम तो सब जगह मार्जिन रखना है, और नहीं कर रहे हैं बिना मार्जिन का करेंगे तो कहीं भी मार्जिन हम नहीं रखेंगे। इस तरह से मतलब कि आप बिल्कुल वन एक जैसा ही रखेंगे, जैसे भी, यानी princess cut पे भी बहुत लोग करते हैं तो मार्जिन अलग से बताते हैं रखना है और बाकी जगहों पे नहीं रखना है। तो मैं ऐसा नहीं करूँगा, आपको कहीं नहीं रखना है, उस हिसाब से मैं cutting करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए मैंने बस्ट पॉइंट का सेंटर निकाला, तो जो भी चेस्ट है उसके हिसाब से मैंने जो है सवा तीन इंच पे लगाया, यानी कि हमको इस तरह टेन से डिवाइड करेंगे तो थोड़ा और बनता है, साढ़े तीन के करीब होता है, लेकिन सवा तीन पे ही निशान लगाना है। और यहाँ पे मैं पौना इंच माइनस करके नीचे निशान लगाया ढाई इंच पे, और एक क्वार्टर इंच की तरह मैंने नीचे की तरफ निशान लगा दिया लेंथ के अलावा, ताकि हम यहाँ पे ऐसा शेप दे देंगे, तब हम princess cut का शेप लगाएंगे तो अच्छी तरह से वहाँ पे गड्ढा नहीं पड़ेगा और अंदर की, की तरफ नहीं जाएगा, एकदम स्ट्रेट आएगा वेस्ट। इसके लिए हमने लगा लिया है। तो देखिए अब यहाँ पे हम डेढ़ इंच के करीब माइनस करेंगे, क्योंकि हमारे बैक का जो नेक है वो ज़्यादा लो नहीं है, नाइन इंच का है, तो यहाँ पे डेढ़ इंच ही हमको करना है। फ्रंट नेक भी सेवन इंच है, इसलिए हमको डेढ़ इंच ही माइनस करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। और देखिए हम यहाँ पे सीधा एक नीचे निशान लगा लिए चार इंच के करीब।
इस तरह से हम उतार लेंगे, चार, सवा चार, साढ़े तीन, पौने चार, जो भी लगाना है आप यहाँ लगा सकते हो। कुछ इसका परफेक्ट फार्मूला नहीं है कि आपको इतने पे ही लगाना है। वहाँ पे निशान लगा के इस तरह से शेप दे देंगे Princess Cut का। ज़्यादा से ज़्यादा आर्मोल के सेंटर से निकाला जाता है, वो सही तरीका है कि जितना भी आपका आर्मोल बनता है उसके आधे पे लगा लो तो ज़्यादा बेहतर होता है। तो उस तरीके से आप आधे आधे पे लगा लोगे तो ज़्यादा अच्छा है, चलेगा। अब देखिए मैं यहाँ पे पौना इंच का एक निशान लगा रहा हूँ, यानी थ्री फोर इंच का। ये हम क्यों लगा रहे हैं? मार्जिन के लिए लगा रहे हैं, यानी कि हम ये दोनों तरफ का मार्जिन हम पौना इंच लगाएंगे निशान, तो इस तरह से दोनों तरफ का मार्जिन हो जाएगा। और यहाँ पे जब हम पौना इंच का डाट लगाते हैं तो उसके बजाय हम डेढ़ इंच का लगाएंगे। तो इस तरीके से देखो मेरा तरीका जो है किस तरह से अलग है, उस तरह से मैं करके दिखा रहा हूँ। यहाँ से जो शोल्डर, यहाँ पे जो भी हमारा सेंटर का पार्ट है उसका सीम है, उसको हम इस, इस निशान से जो हमने पौना इंच का डाट पॉइंट पे लगाया है उससे सरका के यहाँ पे लगा के जितना लेंथ निकलता है उतने पे हम लगा लेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपर चेस्ट नापेंगे। तो अपर चेस्ट हमारा थर्टी फोर है, उसको फोर से डिवाइड करेंगे और उसके बाद में जो हम आधा इंच बढ़ाते हैं तो आधा इंच नहीं बढ़ा के सीधा हम डेढ़ इंच बढ़ा लेंगे। डेढ़ इंच अगर हम बढ़ाएंगे तो ये दोनों मिला के ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों पार्ट के सेंटर पार्ट का और जो भी Princess Cut का जो बीच का जो हम ज्वाइन करते हैं, Princess Cut का ज्वाइन करते हैं, उसका हमने पौना इंच के करीब यहाँ पे बढ़ा लिया। तो इस तरह से मैंने दोनों के हिसाब से इस तरह से बढ़ा के मैंने कर लिया है। अब हम नाप के देख लिए हैं कि इस तरह से बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जो भी हमारा आर्मोल है अगर उतना आता है तो ये परफेक्ट है, इसमें कुछ भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। और उस तरह से ये हम निशान लगा लेंगे राउंड करके। आप फ्रेंच करवा से लगाना चाहो तो उससे लगाओ, हाथ से अगर लगाना चाहते हो तो हाथ से लगा लो। तो इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। तो हमारा वही तरीका है, लेकिन मार्जिन के साथ का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ कि कुछ भी मेजरमेंट में चेंजिंग कुछ नहीं करना है। सिर्फ मैंने अभी जो किया है सेंटर पार्ट का मार्जिन के लिए, उतना ही आपको करना है पूरे ब्लाउज में, बाकी आपको कहीं कुछ भी नहीं लेना है, बिल्कुल परफेक्ट आ जाएगा। तो देखिए मैं कितना गैपिंग के साथ कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ कि जब बीचों बीच से मैं कटिंग करूँगा डाट पॉइंट पे तो ये दोनों तरफ का मार्जिन मिला के बराबर हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ पे ढाई इंच का डाट निकालते हैं कभी भी, जब इस तरह का ये आधा इंच का ही फ़र्क है अपर चेस्ट और चेस्ट में, लेकिन हमको यहाँ पे ढाई इंच का निकालना ही निकालना है। तो मैंने बताया था आपको कि कम हो ज़्यादा हो जैसे भी हो, मैंने एक वीडियो में बताया था, तो आपको ढाई इंच ही निकालना है। अगर अपर चेस्ट चेस्ट बराबर है तो, और कम है तो, और ये, ये एक इंच का फ़र्क है तो, आधा इंच का फ़र्क है तो, तो मैंने उस हिसाब से ढाई इंच निकाला और उसके बाद पौना इंच मैंने यहाँ पे बढ़ा लिया, यानी थ्री फोर के इंच के हिसाब से मैंने बढ़ा लिया, यानी कि दोनों तरफ का मार्जिन फिर मैंने यहाँ पे बढ़ा लिया। और इस तरह से मैं अब निशान को इस तरह सीधा कर लेता हूँ। और दोनों तरफ का मैंने इक्वल नाप लिया था कि उधर जितना ये सीम है जो हम सेंटर पार्ट का, उतना ही सीम हमने ये डाट से इधर का ले लिया है। तो इस तरह से ये जब ज्वाइन करेंगे तो ये बराबर हो जाएगा। अब हम सेंटर पार्ट जो ढाई इंच है उसको माइनस करेंगे और उसके बाद में यहाँ माइनस करने के बाद में हमने जो निशान लगाया है यानी कि ढाई इंच और प्लस पौना इंच का, तो वहाँ से हम निशान लगा के जो भी वेस्ट बनता है हमारा ट्वेंटी नाइन है उसको फोर से डिवाइड करेंगे और जितना भी बनता है उतना हम लगा लेंगे।
तो इस तरीके से हमको लगा लेना है यहाँ पे। तो इस तरह से हम निशान लगाएंगे तो ये परफेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह करने के बाद में जहाँ भी हमारा निशान निकलता है वहाँ निशान लगाने के बाद में डेढ़ इंच मैंने नीचे से, नीचे की लाइन से मैंने डेढ़ इंच लेंथ शॉर्ट कर लिया है, यानी कि फ्रंट का लेंथ मैंने शॉर्ट किया है ताकि बैक भी शॉर्ट बने और तब जाके ये बैठेगा। और उस तरह हमने साइड बंद कर लिया, अब नीचे का भी बंद कर लिया। अब princess cut का शेप मैंने यहाँ से दे दिया। तो देखिए वो सेम ही है। अगर आप मार्किंग पे कटिंग कर देते हो तो ये बिना मार्किंग का हो जाएगा, बिना मार्जिन का। अगर आप मार्जिन के साथ कटिंग करना चाहो तो इसको कटिंग कर सकते हो, ये कोई भी फ़र्क नहीं है। बस वही है कि मैंने तरीका आप लोग को बताया। आप लोग को, बहुत लोग को ऐसा लगता है कि नहीं ऐसे कैसे आपने बताया है मुझे, वो मार्जिन के साथ आप कटिंग करोगे तो बराबर समझ में आएगा। तो बहुत लोग को मार्जिन के साथ चलता है, बहुत लोग को नहीं चलता है। तो क्या है कि जब भी पैटर्न या फर्मा या कोई भी बढ़िया अगर डिज़ाइनर blouse cutting करते हो तो मार्जिन के साथ करोगे तो दिक्कत में आ जाओगे, इसलिए मार्जिन के साथ नहीं किया जाता है। तो इस तरह से मैं बताता हूँ, उस हिसाब से ध्यान से सुनो। मार्जिन के साथ करोगे तो सही कटिंग नहीं होगा। ये मैं करके दिखा दे रहा हूँ, आपको समझ में आता है तो आप लोग कर लेना। और मैंने जितना शोल्डर का ब्रॉडिंग था उतना मैंने रख लिया अपने हिसाब से, आपको जितना रखना है रख लो। और वो भी नेक का जो भी हमारा डीप है सेवन इंच का मैंने निशान लगा के और अपने हिसाब से मैंने नेक का ड्राइंग कर दिया है। ये मुझे जिसने भी भेजा है कोई नेक का डिज़ाइन वगैरह नहीं भेजा है, मैं अपने हिसाब से कर रहा हूँ, आप भी अपने हिसाब से कर लो। तो थोड़ा दूर कटिंग करके मैं आया और साइड का मार्किंग नहीं किया था तो मैंने यहाँ पे सीधा डेढ़ इंच का लगा दिया। तो डेढ़ इंच यानी फुटपट्टी के चौड़ाई के बराबर मैंने लगा दिया। अब मेरा पूरा ये मार्जिन के साथ में हो गया। अब हम कटिंग करेंगे तो देखो किस तरह हम छोड़ते हुए कटिंग कर रहे हैं, या मार्जिन का जगह जो है इस तरह छोड़ते हुए जाएंगे। हमको सेकंड मार्जिन मार्किंग करने की ज़रूरत ही नहीं है। बहुत लोग कटिंग करके अलग से मार्किंग और शो करते हैं, दिखाते हैं कि इतना मार्जिन है आपका, इतना पकड़ के सिलना है, इसमें परफेक्ट ऑटोमेटिक मैंने सब कर दिया है। अब कटिंग में सब एडजस्ट कर रहा हूँ। तो देखो मेरा कटिंग करने का तरीका सबसे अलग है या नहीं है। अगर है तो आप लोग कमेंट करके बताना कि अलग है कि नहीं है। अब मैंने इस तरह से जितना भी आपको पकड़ के सिलाई करना है उतना छोड़ते हुए मैंने कटिंग कर दिया, बराबर हो गया। आपको कपड़े को भी ऐसे ही कटिंग कर लेना है जैसे मैंने किया है, तो बिल्कुल बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे हम सेंटर में एक निशान लगा लेते हैं, कट लगा लेते हैं और बाद में हम आर्मोल को मिला के तब कटिंग करेंगे, ताकि वहाँ का शेप जो होता है, जो भी क्रॉस फ्रंट का शेप होता है वो अच्छी तरह से होना चाहिए, इसलिए हम उसको बाद में कटिंग करेंगे। और ये पैनल को भी हम इस तरह कटिंग कर लेंगे, princess cut पैनल को। तो ये हमारा कटिंग हो गया ये फ्रंट पार्ट का। तो इस तरीके से हमने कर लिया। अब इसको मिला के हम कटिंग कर लेंगे, आर्मोल को सेट कर लेंगे और उसके बाद हम जो है बैक का कटिंग करेंगे। तो बैक का भी मैं मार्जिन के सब मैं आज स्लीव भी कटिंग करके आपको दिखाऊंगा कि स्लीव भी मार्जिन के साथ कैसे कटिंग होता है। तो आप लोग देख लो, आप लोग तो पता ही है, मैं तो अपने तरीके से कर रहा हूँ, आप लोग अपने तरीके से कर लो। अगर मेरा तरीका आप लोग को ये कुछ समझ में आता है, ठीक लगता है तो कमेंट करो, मैं ऐसे और भी जिसको चाहिए ऐसा कटिंग करके दिखा दूंगा। लेकिन कभी भी डिज़ाइनर blouse cutting करना है, बहुत सारे डिज़ाइन होते हैं उसमें, अलग-अलग तरह का होता है, तो बिना मार्जिन का ही किया जाता है। तो अच्छी तरह से आप सेट कर सकते हो अच्छी तरह से। आप मार्जिन के साथ सेट करोगे तो थोड़ा तकलीफ़ होता है कटिंग करने में, होने का तो हो जाता है, लेकिन सही तरीका नहीं है। मैं इसीलिए बार बार बोलता हूँ वो सही तरीका नहीं है। तो इसीलिए जो है डिज़ाइनर ब्लाउज में जाके आप अटक जाओगे, यानी कुछ तकलीफ़ हो जाएगा, कुछ ज़्यादा सोचना पड़ जाएगा, ज़्यादा तकलीफ़ से कटिंग करोगे, यानी जितना इजी कटिंग बिना मार्जिन वाला कर लोगे उतना मार्जिन के साथ नहीं कर पाओगे, क्योंकि मार्जिन के साथ में कटिंग नहीं होता है, वो ठीक तरीका नहीं होता है। आप इसको अभी एम्ब्रॉयडरी में दोगे पूरा ब्लाउज बिगड़ जाएगा, आप कर ही नहीं पाओगे इसको अगर एम्ब्रॉयडरी में आप देते हो तो। समझो एम्ब्रॉयडरी भर जिस तरह से ये मॉडल ने पहना है, पूरा काम भरा हुआ है, आप कर ही नहीं पाओगे ऐसा। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कभी भी इस तरह से नहीं कटिंग होता है। तो देखिए मैंने मिला के किस तरह से, इस तरह से क्रॉस फ्रंट पे मैंने ताल निकाल दिया, यानी कि बॉडी पार्ट का, यानी कि ब्लाउज़ के पार्ट का। तो ये परफेक्ट मेरा फ्रंट का कटिंग हो गया। तो अभी मैं आज दिखा रहा हूँ आपको, लेकिन आप देखो मुझे तो ये इतना नहीं सूट करता है, लेकिन आप लोग को किसी किसी को लगता है कि ये ठीक है तो कटिंग करके दिखा देंगे आपको। तो देखिए मैंने ये रखा है और वहाँ से अब बैग ओपनिंग करना है तो वहाँ पे छोड़ के रखना है। देखो मैंने कितना, यानी तीन सूत के करीब मैंने छोड़ा है। तो इस तरह छोड़ के ही रखना है ताकि आप ओपनिंग के लिए वहाँ पे मार्जिन छोड़ना ज़रूरी है। तो मैंने इस तरह छोड़ा है और उस तरह से मैंने पेपर को रख लिया है। तो इस तरह रख लेना है और यहाँ पे निशान लगाना है शोल्डर का। तो जैसे मैंने लगाया है वैसे लगा लेना है। तो देखिए ये मार्जिन के साथ है तो कितना दिक्कत आ रहा है कि उठा उठा के आपको मार्जिन के, मार्किंग के ऊपर इस तरह से कर करके लगाना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं बता रहा हूँ। तो आप देखो कितना इसमें दिक्कत है कि नहीं है। अब देखो मैंने बराबर पे ही रख लिया इसको, और जितना मैंने डांट निकाला था पौना इंच का ऊपर, यानी कि अभी छोड़ दो ये पौना इंच और प्लस उतना जो भी है उतना छोड़ के आप जो भी मैंने मार्किंग किया है उसको नापो तो ये ढाई इंच आएगा नीचे, तो समझो बराबर है ये। तो मैंने रख लिया, ये बराबर आ गया। अब इसके हिसाब से हम मार्किंग करके जो भी है बैक का मार्किंग करेंगे। तो देखिए अभी हम यहाँ पे लगाएंगे ऊपर की तरफ तो रॉन्ग हो जाएगा, लेकिन अंदर की तरफ आपको लगाना है इस तरह से उठा के, तो उठा के लगाना पड़ता है इस तरह से। यही प्रॉब्लम है इसमें, यही सब दिक्कतें आता है, इसीलिए मैं ऐसा नहीं बताता हूँ आप लोग को। और ये थोड़ा मैं अंदर लगा लिया इसलिए कि हम क्या करेंगे कि जब भी हम माइनस करेंगे, जो हमारा अपर चेस्ट था वो हमने थोड़ा आधा इंच बढ़ाया था, वो मैंने अंदर की तरफ माइनस कर लिया। तो इस तरह से उठा के करना पड़ता है पेपर को, और उसमें नहीं करना पड़ता है, डायरेक्ट लगा देते हैं। तो इसमें ये फ़र्क होता है। देखो मैं ये साइड में से मिला रहा हूँ तो किस तरह से मार्किंग है अंदर का, उसके हिसाब से मिला मिला के लगाना पड़ता है। तो देखो मैंने अंदर का ऐसा मिलाया और नीचे का भी हमको ऐसे ही मिला के लगाना पड़ेगा, या तो हम बराबर पे लगा देंगे तो बिना मार्जिन का हो जाएगा, मतलब प्रॉब्लम हो जाएगा वो। तो मार्जिन हमको दिखाना है जब बैग में, तो हम इस तरह से उठा उठा के, और जहाँ हमारा फिक्स मार्किंग है यानी हमने किया है जो भी चौक का, वहाँ पे हमको निशान लगाना पड़ता है। और देखो मैं ये बाहर से ही लगा रहा हूँ अभी शोल्डर का, लेकिन बाद में मैं इसको कम कर लूँगा। लेकिन देखो मैं वहीं से लगा के आपको दिखा देता हूँ, लेकिन ये हमको कम करना पड़ता है और कम करना ही पड़ेगा क्योंकि मार्जिन हमको दिखाना है। तो इस तरह से मैंने निशान लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, वेस्ट नापेंगे और इस तरह से पहले मार्किंग का मैं निशान कर लेता हूँ, ताकि इस तरह कर लेंगे तो मेजर करेंगे तो बराबर समझ में आएगा, क्योंकि हम ये उतना छोड़ के ही मेजर करेंगे कि जो भी हमारा बैक का वेस्ट है या अपर चेस्ट है तो हम यहीं से नापेंगे तो ये बराबर होता है। तो देखिए अपर चेस्ट यहाँ से नापेंगे तो जितना होता है फोर से डिवाइड करेंगे थर्टी फोर को तो जितना होता है उतना ही लगाना है। अगर डीप नेक आपका होता है ज़्यादा तो वहाँ कम किया जाता है, लेकिन इसमें डीप नेक नहीं है ज़्यादा, नाइन इंच इंच तक है तो आपको सिर्फ नाइन इंच के लिए आपको उतना ही बराबर पे रखना है, जितना थर्टी फोर का फोर से डिवाइड करेंगे उतना ही रखना है। और वेस्ट का मैंने इस तरह से निशान लगा लिया और वेस्ट का पौना इंच के करीब, एक इंच के करीब आप निशान लगा सकते हो, उससे ज़्यादा आपको नहीं लगाना है, यानी कि डाट उससे ज़्यादा दोगे तो अच्छी तरह नहीं बैठेगा। अब हम निशान इस तरह से लगा लिए और लगाने के बाद में हम क्या करेंगे, ये भी साइड का भी इस तरह बंद कर देंगे और इसका भी हम डेढ़ इंच का ही निशान लगाएंगे। जब हम साइड को बंद करेंगे तो इस तरीके से हमको यहाँ साइड का भी लगा लेना है। तो जितना फ्रंट का हमने लगाया उतना ही बैक का लगा लेना है, तो इक्वल हो जाएगा। ये हमारे निशान हो गए। अब हम इसको देखिए, हम शोल्डर का निशान लगा रहे हैं तो ये पूरा मैंने लिया है शोल्डर जो फ्रंट के हिसाब से, लेकिन उसमें से कम करूँगा मैं क्योंकि मार्जिन के हिसाब से मैंने नहीं लिया था, बाहर का जितना जितना हिस्सा था उतना मैंने लगा लिया है। अब यहाँ पे नेक का निशान मैंने लगाया नाइन इंच पे। नाइन इंच में जो भी अभी नेक को आपको देना है तो फ्रंट में मैंने तो वो दे दिया था स्वीट हार्ट नेक, लेकिन यहाँ पे राउंड कर लगा के दिखा देता हूँ आपको। तो इस तरह से लगा लेना है। तो जैसे मैं लगा रहा हूँ ऐसे लगा लो। तो ये मैंने गलत लगा दिया क्योंकि मार्किंग के ऊपर लगा दिया, थोड़ा अंदर की तरफ लगाना पड़ेगा, तो मैं उस चेंज कर दूंगा बाद में। तो इस तरीके से कर लेना है। तो अब हमको एक्स्ट्रा यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ा के लगा लेना है ताकि हम डाट वगैरह लगाएंगे तो जो भी एक्स्ट्रा बढ़ता है बैग में, देखिए डाट लगाने से क्या होता है कि जब हम ये आप, आपस में क्लोज करते हैं तो थोड़ा सा वहाँ पॉइंट निकलता है, तो इसके लिए मैंने बढ़ा के निशान लगा लिया। अब मैं ये रख के आपको दिखा देता हूँ कि जितना अंदर अंदर है उतना निशान लगा के हम निशान को चेंज कर देंगे, क्योंकि मैंने पहले ही बोला आपको कि मैंने बाहर के हिसाब से लगा दिया था। तो कभी भी मैं कटिंग करता हूँ तो मुझे आदत है कि मैं जितना फर्मा होता है उतना ही लगाता हूँ और वो बराबर इक्वल आता है। लेकिन ये मार्जिन वाला है तो ये मैं देखा जाए तो मैं फर्स्ट टाइम कटिंग कर रहा हूँ, मैं ऐसा कभी कटिंग किया नहीं हूँ। लेकिन किसी ने मुझे कमेंट किया था कि मार्जिन वाला बताओ, तो मैंने बोला चलो मार्जिन वाला ही ट्राई करके आज देखते हैं, तो मुझे भी कुछ सीखने मिलेगा। तो मैं भी सीखने के हिसाब से ही कर रहा हूँ, आप भी सीखो इसमें, ठीक है। तो आप लोग को अगर आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो आप जो है ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो जो मैं बताता हूँ आप लोग को बेहतर लगता है तो उसको आप ट्राई करते रहो, वो ज़्यादा बेहतर तरीका है। मैं इसको कभी भी नहीं बोलूँगा कि ये बेहतर तरीका है। आप कटिंग कर सकते हो, आप इसको फर्मे को रख के जब कपड़े कटिंग करते हो तो उसमें इजी तरीके से आप बढ़ा के रख सकते हो। बराबर पे कटिंग करके फ़ायदा क्या है, इस पे कटिंग करोगे मार्जिन पे उस पर बढ़ा के नहीं करोगे, बराबर पे करोगे तो क्या फ़ायदा है। तो देखिए मैं यहाँ पे किस तरह से ऊपर की तरफ उठा दिया मैंने, तो इस तरह से मार्जिन छोड़ते हुए मैं कटिंग कर रहा हूँ। तो ये आपने बोला था कि मार्जिन वाला चाहिए तो मार्जिन वाला ही कटिंग हो रहा है, ठीक है। अब मिला के मैंने देख लिया, शोल्डर जितना ब्रॉड है उतना ही इसको भी रख लेंगे और इस तरह से छोड़ते हुए जाएंगे जितना हमको दबाना है, यानी स्टिच भी करना है या जितना कपड़ा पकड़ के चलना है उतना मैंने छोड़ते हुए कर लिया। अब यहाँ पे डाट लगाएंगे तो जो मार्जिन का एरिया है छोड़ देंगे उधर का, और उसके बाद हम हाफ हाफ करके लगाएंगे, क्योंकि उधर साइड में जाएंगे तो बहुत साइड में डाट हो जाएगा, इसलिए मार्जिन वाले में ये दिक्कत होता है, तो मैंने ऐसा कर दिया है, ठीक है। तो इस तरह से आप करके डाट का निशान लगा दो। तो यहाँ पे अगर आपने पौना इंच छोड़ा है तो पौना इंच के हिसाब से आप अंदाज से डाट को कटिंग कर दो और या तो फिर निशान मार के आप कपड़े पे कर सकते हो। तो कटिंग नहीं किया जाता है, निशानी लगाया जाता है, लेकिन मैं क्या है कि कटिंग करके आपको दिखा रहा हूँ फर्मे में ताकि आपको समझ में आए कि इस तरह से होता है। लेकिन कपड़े पे जाते हैं तो कटिंग नहीं होता है, डायरेक्ट जो है निशान लगते हैं, यानी कि चौक के निशान आपको लग जाते हैं, उतना पकड़ के डांट मारा जाता है। तो इस तरीके से आपको कर लेना है। देखिए मैं इस तरह से क्लोज़ कर लिया और क्लोज़ करके हम क्या करेंगे कि अब हम इसको सीधा कर लेंगे तो सीधा हो जाएगा। तो ये अच्छी तरह से जो भी यहाँ पे गड्ढा पड़ने वाला है यानी कि डाट के पास में, वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से आप कर लेते हो तो बराबर ये परफेक्ट हो जाता है। तो ये तरीका है, आपको मार्जिन वाला करना है या बिना मार्जिन वाला करना है। तो देखिए यहाँ भी मैं मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग कर रहा हूँ। तो ये कटिंग करना कोई बहुत दिक्कत वाली बात नहीं है, कुछ भी इसमें नहीं है, कुछ भी ऐसा मसला ही नहीं है कि आपको मार्जिन वाला ही करना चाहिए। आप बिना मार्जिन का भी करोगे चलेगा, मार्जिन वाला करोगे तो भी चलेगा। तो देखो मैंने कर दिया है, तो बहुत ही आसान तरीके से मैंने करके दिखा दिया। अब मैं इसका स्लीव्स कटिंग करके आपको दिखाता हूँ कि स्लीव्स की कटिंग कैसे होती है। तो आप पूरा वीडियो देखिए कि अभी यहाँ तक आपने देख लिया है, तो स्लीव्स भी देखते जाइए मार्जिन वाला किस तरह से होता है। तो स्लीव्स का मेजरमेंट देखिए, फाइव हाफ पे हमको मिला है साढ़े ग्यारह का बॉटम, यानी कि फाइव हाफ पे इलेवन हाफ। तो इस तरह से मैंने एक सीधा मार्किंग कर लिया। अब यहाँ नापूंगा तो थोड़ा सा मेरा शॉर्ट कपड़ा हो रहा है, मतलब पेपर हो रहा है, तो चलिए उतना ही समझ लीजिए, साढ़े पाँच का ही है। तो उस हिसाब से मैं एक मार्किंग यहाँ पे लगा देता हूँ और उसके बाद में हम नीचे का बॉटम नापेंगे तो साढ़े ग्यारह है तो उसका हाफ करके निशान लगा लेंगे। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे बॉटम का निशान लगा लेना है और बाइसेप का भी हमको मेजरमेंट मिला है, तो बाइसेप के हिसाब से सवा चौदह हमको मिला है। तो सवा चौदह मेरे को, मुझे ज़्यादा लग रहा है, तो आपको अगर लगता है तो फिर से ट्राई कर लेना आपका बाइसेप कितना है। तो ट्राई करना, मुझे तो नहीं लगता है तेरह सवा तेरह होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो आप चेक कर लेना, अगर बराबर है तो ठीक है। तो इस तरह सीधा निशान लगा देना है। और बॉटम का मैंने निशान लगा दिया है, यानी इलेवन आपको हाफ करके, और इस तरह से टर्न करके देख रहा हूँ तो देखो ये ज़्यादा हो रहा है, तो मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, ये थोड़ा प्रॉब्लम है। तो आप ये ऐसा एडजस्ट करके कटिंग कर लेना, ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा माइनस रहेगा तो अच्छी तरह से शेप निकलेगा। तो और इस तरह से मैं निशान लगा देना है क्रॉस करके, तो ये ज़्यादा क्रॉस हो रहा है, इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूँ, इतना नहीं होना चाहिए जितना ये हो रहा है। या तो आपका ये मोहरी जो है, जो बॉटम है आपका, वो या तो कम है या तो ये बाइसेप कम है, क्योंकि ये थोड़ी ही दूर पे है और इतना फ़र्क तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि मैं, मुझे पूरा आइडिया है कि इतना हो ही नहीं, दोनों में से कुछ तो गड़बड़ है। आप अच्छी तरह से चेक कर लेना, ये दोनों हो नहीं सकता है कि दोनों जो आपने मेजरमेंट दिया है वो मैच करेगा, ये करेगा ही नहीं। आप करके ट्राई कर लेना, क्योंकि इतना वहीं पे थोड़ी दूर पे इतना गैप तो नहीं होता है, इतना क्रॉस आएगा। तो इस तरह से मैंने कटिंग करके इस तरह से मैंने सीधा कर लिया इसको, तो ये मेरा कटिंग हो गया। और मेरा ये कटिंग कटिंग करने का आइडिया, ये तरीका ये पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो देखिए मैंने किस तरह कट दिया। अब इस तरह से हम ताल को कटिंग कर देंगे फ्रंट के पार्ट को। तो ये आधा इंच के करीब ही आपको काटना है, इससे ज़्यादा नहीं काटना है जो मैं कटिंग कर रहा हूँ। तो आधा इंच एक सूत के करीब मैंने कटिंग किया है। तो आपको अगर लगता है तो कम कटिंग कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, मैंने अपने तरीके से कर दिया है। तो मैं दिखाने के लिए किया हूँ, ये मार्जिन वाला है तो इस हिसाब से मैंने मार्जिन मार्किंग कर दिया है और ये मैं सीधा कर लिया। तो इस तरीके से हमारा हो गया। ये मेरा पूरा पे, पेपर ये फर्मा जो भी है ये पूरे ब्लाउज़ का कटिंग हो गया। आप इस तरह से कटिंग करो और ट्राई करो कैसा होता है। तो इस तरह से कटिंग करके आप बनाओ और देखो कैसे होता है। तो ये मैंने मार्किंग करके दिखा दिया कैसा दिखता है। तो चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।